नमस्कार दोस्तों, Aditi ki Pathshala पे आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे इस चैनल पे BEO/NTPC और CTET, DSSSB की प्रिपरेशन के लिए प्रतिदिन ज्योग्राफी और हिस्ट्री से वीडियो डाले जाते हैं, वीडियो डाले जाते हैं। तो उसी से, उसी सत्र में ज्योग्राफी का जो अगला सेशन है, ज्योग्राफी का जो तीसरा सेशन है, जो महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला है, उसका जो तीसरा सेशन है, उसका वीडियो आपके सामने है। दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको इस चैनल पर आने वाली नई-नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं इस सेशन को। पहला इसमें जो प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित है? <clears throat> प्रश्न है, नदियों से प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं मित्र कि कौन सा जो शहर है वो गंगा नदी पर स्थित है। तो इसका जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है कानपुर, पटना, वाराणसी, दिल्ली। तो गंगा नदी पर कौन सा शहर स्थित नहीं है, ये अक्सर हम ध्यान नहीं देते, लास्ट में नहीं लिखा रहता है और हम ये इसका आंसर लगा के आते हैं कि कौन सा शहर गंगा नदी पे स्थित है। तो <clears throat> इस प्रश्न में देखिए यहाँ लिखा है नहीं है, नहीं है तो कौन सा प्रश्न नहीं, कौन सा शहर नहीं है? तो इसमें कानपुर भी है, वाराणसी भी है, पटना भी है, लेकिन दिल्ली नहीं है। दिल्ली जो है वो यमुना नदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न है, आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों। तो आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? तो गंगा नदी की गलत ऑप्शन है। अलकनंदा, ये गंगा का ही एक नाम है, भागीरथी गंगा का की एक नाम है। जो <clears throat> मित्रों, जो अलकनंदा और भागीरथी हैं, ये गंगा की दो धाराएँ हैं। ठीक है, ठीक है। गंगा का जो ओरिजिन सेंटर है वो गंगोत्री है। गंगोत्री से जब गंगा नदी चलती है तो दो धाराओं के रूप में चलती है, अलकनंदा और भागीरथी के रूप में। तो अलकनंदा और भागीरथी उसकी दो धाराएँ हैं। ठीक है। तो जो आगरा है वो यमुना नदी के तट, तट पर स्थित है। इसको आप इस तरह भी याद कर सकते हैं कि जो ताजमहल है, ताजमहल जो है वो यमुना नदी के तट पर स्थित है। यमुना, तो ताजमहल जब यमुना है, ताजमहल कहाँ है? आगरा में है। और ताजमहल जब आगरा में है तो आगरा भी यमुना नदी के तट पर स्थित होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों। सूरत जो, एक Cotton textile cotton textile centre भी है, वो किस नदी के तट पर स्थित है? बताइए बताइए, अपने कमेंट करके आंसर लगाइए दोस्तों। सोन नदी, नर्मदा नदी, तापी और कावेरी। नर्मदा नदी और तापी नदी एक दूसरे की सहायक नदियाँ जो तापी है <clears throat> ट्रिब्यूटरीज है नर्मदा की, सोन नदी और कावेरी। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर ए हो जाएगा, नर्मदा नदी। सूरत नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। अगला जो प्रश्न है, जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? जमशेदपुर दोस्तों किस नदी के तट पर स्थित है? जमशेदपुर एक इंडस्ट्रियल जोन है जहाँ पे टाटा स्टील है, टाटा स्टील। तो किस नदी के तट पर स्थित है? पहला है गोमती, दूसरा है स्वर्णरेखा, तीसरा है मयूराक्षी, चौथा है अजय। बताइए दोस्तों। जी हाँ, इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, गोमती नदी के तट पर स्थित है। जो जमशेदपुर है वो गोमती नदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, <clears throat> नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? नासिक कहाँ पे है पहले ये जानिए। नासिक आपका महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र में नासिक है। और महाराष्ट्र में बहने वाली प्रमुख नदियाँ कौन कौन सी हैं दोस्तों, ये आप कमेंट करके हमें बताएंगे कि महाराष्ट्र में बहने वाली प्रमुख नदियाँ कौन कौन सी हैं। आप हमें कमेंट करेंगे तो हम नदियों के तट पर बसे कुछ जो महानगर हैं और उनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उस पर वीडियो बनाएंगे। तो आपके कमेंट, आपके सजेशन हमारे लिए बहुत आवश्यक हैं, बहुत ज़रूरी हैं। आप हमें कमेंट करें और बताएं वीडियो कैसा लगा। वीडियो अगर पसंद आए तो <clears throat> लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हाँ तो बताएं इसका उत्तर दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जो नासिक है वो गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। गोदावरी नदी के संबंध में गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं, जैसे दक्षिणी गंगा, दक्षिणी गंगा भी इसे कहते हैं गोदावरी को। दक्षिण की गंगा या दक्षिणी गंगा जो चाहिए वो कह लीजिए, दक्षिण की गंगा कहते हैं। अगला जो प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। सबसे ऊंचा बांध कभी कभी पूछा जाता है, सबसे लंबा बांध। जो अगला प्रश्न है देखिए, सबसे लंबा बांध कौन सा है, सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो बताइए दोस्तों, सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। टिहरी बांध, ये टिहरी बांध जो है वो सबसे ऊंचा बांध है, सबसे ऊंचा।
भारत का भारत का सबसे ऊँचा बाँध जो है वो टिहरी बाँध है। और भारत का सबसे लंबा जो बाँध है <clears throat> दोस्तों, वो हीराकुंड बाँध है। सबसे लंबा, अगर लंबे की बात पूछ रहा है, लंबा अगर पूछ रहा है तो आप हीराकुंड लगाएँगे। और अगर सबसे ऊँचा पूछ रहा है तो आप टिहरी लगाएँगे। बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों है, अक्सर एग्ज़ाम में पूछा जाता है। अगला जो प्रश्न है कि हीराकुंड बाँध किस राज्य में स्थित है, ये भी प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। टिहरी बाँध किस राज्य में स्थित है, ये भी प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। तो अगला जो दोनों हमारे प्रश्न हैं वो इसी संबंध से हैं, क्योंकि दोस्तों एक प्रश्न जो पूछा जाता है उससे दूसरा प्रश्न जुड़ा हुआ होता है। तो आपको एक प्रश्न से रिलेटेड कई तथ्यों को याद रखना है कि टिहरी बाँध किस राज्य में स्थित है। तो आपको पहले ये ध्यान देना है कि टिहरी कहाँ स्थित है, टिहरी बाँध किस राज्य में स्थित है। तो उसके लिए आपको ये ध्यान देना है कि टिहरी कहाँ स्थित है। तो टिहरी जो है, टिहरी बाँध <clears throat> जो है या टिहरी जो स्थान है वो उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। उत्तराखंड जो राज्य है वहाँ पर टिहरी स्थित है। कभी-कभी लोग इसको गलत करके आते हैं उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में टिहरी नहीं स्थित है, उत्तराखंड में स्थित है। पहले उत्तर प्रदेश में स्थित था, लेकिन 2000 में जब तीन राज्य बने, झारखंड, छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड, तो उत्तराखंड एक अलग स्टेट बन गया, जिससे जिससे उत्तराखंड जो है वो एक अलग राज्य बन गया। तो टिहरी बाँध किस राज्य में है? तो इसका प्रश्न, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड। राजस्थान में नहीं है, उत्तर प्रदेश में नहीं है, छत्तीसगढ़ में नहीं है, कहाँ पे है? उत्तराखंड में। और उसी तरह अगला जो प्रश्न है, हीराकुंड बाँध कहाँ स्थित है? तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हीराकुंड बाँध जो है वो उड़ीसा में स्थित है। उड़ीसा में इसका जो, इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा वो उड़ीसा हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, अलमाटी बाँध किस राज्य में स्थित है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, कई बार पूछा गया है, इसीलिए मैंने इसको इस श्रृंखला में रखा कि अलमाटी बाँध किस राज्य में स्थित है। तो हीराकुंड बाँध जो है, जैसा कि आप जानते हैं, उड़ीसा में स्थित है। उसी तरह जो अलमाटी बाँध है वो कर्नाटक में स्थित है। कर्नाटक में अलमाटी बाँध स्थित है। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा आप। अगर हीराकुंड की बात कर रहा है, हीराकुंड की बात कर रहा है तो कर्नाटक, उड़ीसा, सॉरी उड़ीसा। और अगर आप अलमाटी की बात कर रहा है, अगर अलमाटी बाँध की बात कर रहा है, अगर आपसे पूछा अलमाटी बाँध कहाँ है तो आप सीधे लगाएँगे कर्नाटक। कर्नाटक में अलमाटी बाँध है। ठीक है दोस्तों, अगला इसी से जो प्रश्न संबंधित बन सकता है कि अलमाटी बाँध किस नदी पर बना हुआ है।
तो दोस्तों जो अलमाटी बाँध है वो कृष्णा नदी पर बना हुआ है। कृष्णा नदी पर अलमाटी बाँध बना हुआ है। अलमाटी बाँध जो है वो कृष्णा नदी पर बना हुआ है। अक्सर पूछा जाता है दोस्तों, जिस प्रश्न इसी से बनते हैं, इन्हीं से संबंधित प्रश्न बनते हैं। अगला जो प्रश्न है, हीराकुंड बाँध किस नदी पर बना हुआ है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि हीराकुंड बाँध जो है वो महानदी पर बना हुआ बाँध है। महानदी पर हीराकुंड नामक बाँध बना हुआ है। अलमाटी बाँध की अगर बात कर रहा है तो अलमाटी बाँध जो है किस नदी पर बना हुआ है? अभी मैंने बताया जैसा कि दोस्तों अलमाटी जो बाँध है वो कृष्णा नदी पर बना हुआ बाँध है। तो इसको भी आप याद रखेंगे। और अगला जो प्रश्न है, भारत की सबसे बड़ी मीठे जल वाली झील कहाँ है? तो मीठे जल वाली जो झील है वो सबसे बड़ी पूछ रहा है। अगर विश्व की पूछे दोस्तों, विश्व की सबसे बड़ी झील तो सुपीरियर झील है। सुपीरियर झील है सबसे मीठे पानी की विश्व की सबसे बड़ी झील सुपीरियर झील है। लेकिन यहाँ भारत की बात कर रहा है, भारत तो भारत की जो सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वो कौन सी है दोस्तों? हाँ, जी हाँ दोस्तों, वुलर झील। कहाँ पे है ये? जम्मू एंड कश्मीर में है, जेके। अब याद रखेंगे वुलर झील को, प्रश्न को याद रखेंगे। अगला जो प्रश्न है, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? चिल्का झील बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। झीलों से संबंधित और नदियों से संबंधित, बांधों से संबंधित प्रश्नों की श्रृंखला इसमें दी, दिया गया है। आपके लिए इन प्रश्नों को हमने इकट्ठा किया है, इन प्रश्नों को एक एक टॉपिक से निकाला है और आप आपके लिए यहाँ, क्योंकि अक्सर भारत से जब प्रश्न उठाए जाते हैं तो इन्हीं सब टॉपिकों से प्रश्न उठाए जाते हैं, क्योंकि कंफ्यूजिंग होता है थोड़ा सा। अगला जो प्रश्न है कि भारत की, भारत में जो चिल्का झील है वो किस राज्य में स्थित है? भारत की जो चिल्का झील है वो किस राज्य में स्थित है? आंसर बताइए दोस्तों। पहला है पश्चिम बंगाल, दूसरा आंध्र प्रदेश, तीसरा उड़ीसा। जी हाँ दोस्तों, जी जी दोस्तों बताइए। उड़ीसा में इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो उड़ीसा हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, अगला जो प्रश्न है दोस्तों, जी, अगला, अगले प्रश्न का हाँ, लूनर झील किस राज्य में स्थित है? अगला जो प्रश्न है, लूनर झील किस राज्य में स्थित है? तो लूनर झील आपका महाराष्ट्र में स्थित है। अगला जो इसका प्रश्न का आंसर है, अगला जो प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा जल प्रपात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? <clears throat> तो इसका भी आंसर आप जानते हैं, थोड़ा सा बस ध्यान देने की ज़रूरत है। आंसर जो है इसका उड़ीसा, सॉरी कर्नाटक, क्षमा चाहते हैं, कर्नाटक में इस जो गरसोप्पा है वो कर्नाटक में है। किस नदी पर है? तो कृष्णा नदी पर यह स्थित है। अगला जो प्रश्न है कि शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो शिव समुद्रम जो जलप्रपात है वो किस नदी पर स्थित है? बताइए दोस्तों, कमेंट करके अपने आंसर को दीजिए। नर्मदा नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, कावेरी नदी, तो इनमें से किस नदी पर स्थित है? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही, कावेरी नदी पर। इसका जो आंसर है कि शिव शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी पर स्थित है। अगला जो प्रश्न है, भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यह प्रथम पूछ रहा है, यानी पहला, पहला जो नदी घाटी है उसके बारे में पूछ रहा है, तो वो किस नदी पर की गई, किया गया था, किस नदी पर पहली बहुउद्देशीय परियोजना की शुरुआत की गई थी? हाँ जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही, दामोदर नदी पर। बिल्कुल सही आंसर है इसका, दामोदर नदी पर पहली नदी घाटी परियोजना की शुरुआत की गई थी। अगला जो प्रश्न है, पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? आंसर बताइए दोस्तों। हाँ, कर्नाटक में, तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में, केरल में। हाँ जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा केरल। पेरियार जो जल विद्युत परियोजना है वो केरल राज्य में स्थित है। अगला जो प्रश्न है कि सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य में स्थित है? सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य में स्थित है? अगला जो प्रश्न है कि सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य में किस नदी पर स्थित है? तो इसका भी इस तरह भी प्रश्न पूछ सकता है कि राज्य या नदी, तो किस राज्य या किस नदी में स्थित है? तो किस नदी पर स्थित है दोस्तों? हम्म, नर्मदा नदी पर। जो पेरियार परियोजना है वो किस नदी पर स्थित है? नर्मदा नदी पर। अगला जो प्रश्न है कि सलाल परियोजना किस नदी पर स्थित है या कहाँ पे स्थित है? तो सलाल जो परियोजना है दोस्तों वो जम्मू और कश्मीर में स्थित है। जम्मू और कश्मीर में सलाल नामक परियोजना स्थित है। अगला जो प्रश्न है कि भाखड़ा नंगल एक संयुक्त परियोजना है। भाखड़ा नंगल जो बांध है वो एक संयुक्त परियोजना है। किसकी संयुक्त परियोजना है जो भाखड़ा नंगल बांध है? तो हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और पंजाब की। अक्सर पूछा जाने वाला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है। जी हाँ दोस्तों, इसी के साथ इस श्रृंखला की इस कड़ी का समापन होता है। नमस्कार दोस्तों, चैनल अगर आपको वीडियो लाइक आए तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, धन्यवाद।